आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone. So the question is, select the segment of the sentence that contains the grammatical error. If there is no error, mark no error as your answer. आपको एक सेंटेंस दे रखा है, उस सेंटेंस को कुछ पार्ट्स में डिवाइड किया कर रखा है, वन टू थ्री फोर। किसी इस सेंटेंस के किसी एक पार्ट में एरर है, अगर आपको उस पार्ट में एरर दिख रही है तो आप एरर बता दीजिए, और अगर सेंटेंस जो है बिल्कुल करेक्ट है, कोई एरर नहीं है, तो आप नो एरर वाले पार्ट को चूज करेंगे। ठीक है, तो हमें जो सेंटेंस दे रखा है उसमें नाइदर और नॉर यूज कर रखा है। नाइदर और नॉर जो होते हैं बेसिकली वो क्या होते हैं, कंजक्शन होते हैं। ठीक है, नाइदर और नॉर की अगर हम बात करें तो ये बेसिकली क्या होते हैं, कंजक्शन होते हैं। कंजंक्शन होते हैं जो क्या करते हैं, ज्वाइन करते हैं दो सेंटेंसेस को। अब इसके लिए हमें जो ग्रामर पता होनी चाहिए नाइदर नॉर के लिए, अगर नाइदर नॉर में हम सिंगुलर टर्म को, दोनों टर्म अगर सिंगुलर हैं जिनको हम ज्वाइंट कर रहे हैं, वो दोनों टर्म अगर सिंगुलर हैं तो हमारी जो हेल्पिंग वर्ब होगी वो क्या होगी, सिंगुलर होगी। ठीक है, अगर दोनों तो सिंगुलर होगी, लेकिन अगर एक सिंगुलर है और एक प्लूरल है, ठीक है, एक टर्म जो है आपका सिंगुलर है और एक टर्म जो है वो आपका प्लूरल है, तो आपको क्या करना है ऐसे सेंटेंस में, प्लूरल वाले को हम पहले लिखते हैं और सिंगुलर वाले को हम बाद में लिखते हैं। ठीक है, हमेशा अगर एक जो है सिंगुलर है टर्म और एक प्लूरल है तो पहले हम प्लूरल वाले को लिखेंगे, फिर हम सिंगुलर वाले को लिखेंगे, और जो हेल्पिंग वर्ब होगी हमारी वो किसके हिसाब से होगी, वो होगी प्लूरल के हिसाब से, वो आपकी लगेगी प्लूरल की। ठीक है, समझ में आ गया ये कॉन्सेप्ट आपको? ठीक है, अब हम check, sorry I am sorry there is a mistake. अगर सिंगुलर और प्लूरल टर्म दोनों हैं तो पहले हम लिखते हैं, I am sorry there is a mistake, अगर किसी सेंटेंस में सिंगुलर और प्लूरल टर्म दोनों हैं तो पहले हमेशा लिखना है सिंगुलर टर्म को, ठीक है, उसके बाद लिखना है प्लूरल टर्म को, और जो हेल्पिंग वर्ब लगेगी वो किसकी लगेगी, प्लूरल की लगेगी। समझ गए? अब हमारा जो सेंटेंस दे रखा है उसमें एक तो दे रखा है पेरेंट्स और एक दे रखा है चाइल्ड। तो पेरेंट्स की अगर मैं बात करूं तो पेरेंट्स तो क्या है, प्लूरल है, ठीक है, और चाइल्ड क्या है, सिंगुलर है। और मैंने अभी बताया है कि अगर नाइदर नॉर वाले सेंटेंस हैं और उसमें अगर सिंगुलर और प्लूरल दोनों आ रहे हैं तो हमें पहले सिंगुलर को रखना है फिर प्लूरल को रखना है। लेकिन यहाँ पर क्या रखा है, प्लूरल को पहले रखा है और सिंगुलर को बाद में रखा है। That means हमारे फर्स्ट वाले पार्ट में क्या है, मिस्टेक है। यहाँ पर पेरेंट्स ना आके क्या आना चाहिए था, चाइल्ड आना चाहिए था। हेल्पिंग वर्ब तो ठीक है, हेल्पिंग वर्ब प्लूरल की ही आ रही है, आर, ठीक है, ये जो हेल्पिंग वर्ब है।
वो तो बिल्कुल करेक्ट है। ये आर जो है वो आपकी क्या है, हेल्पिंग वर्ब है और ये प्लूरल में ही है, जो होनी चाहिए थी प्लूरल में ही, लेकिन प्लूरल वाला जो टर्म है वो यहाँ आना चाहिए था चाइल्ड की जगह और चाइल्ड आना चाहिए था नाइदर के साथ। तो पहले वाले ऑप्शन में हमारे क्या है, गलती है। ये वाला जो है हमारा क्या है, गलत है। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।